हेलो स्टूडेंट्स, आज हम मैथ्स का सब्जेक्ट पढ़ेंगे। आपको मैथ्स में अब ऑल्टरनेट डेज पे काम भेजा जाएगा, जिससे कि आपका मैथ्स का कोर्स टाइमली कंप्लीट हो जाए एंड आप डेली थोड़ा थोड़ा मैथ्स की प्रैक्टिस भी करते रहें। सो आज हम डिवीजन चैप्टर हमारा चल रहा था और वो कंटिन्यू करेंगे। लास्ट में हमारी एक्सरसाइज जो हुई थी वो थी 6.7 एक्सरसाइज, आज करेंगे नेक्स्ट 6.8। सो एक्सरसाइज 6.8 में है स्टोरी सम्स दिए हुए हैं आपको। फर्स्ट क्वेश्चन है divide using the long division in your notebook and write the quotient and remainder. So first question तो आपको सिंपल ये डिवीजन के सम्स दिए हैं जो आपको लॉन्ग डिवीजन से सॉल्व करने और क्या उसका क्वोशेंट एंड रिमाइंडर लिखना है अगर कोई रिमाइंडर बचता है तो। तो ये तो सिंपल सम्स है, आपने पहले भी एक्सरसाइज में करे हुए हैं डिवीजन का। सो ये करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है स्टोरी सम पे है, the product of two numbers is 512, if one number is 4 find the other. So इसमें क्या है, प्रोडक्ट जो है दो नंबर्स का दे रखा है, प्रोडक्ट यानी मल्टीप्लाई करके जो आएगा आंसर वो दे रखा है 512। सो एक नंबर तो बता रखा क्या है 4, तो हमें क्या करना है, दूसरा नंबर फाइंड करना है। सो 4 इंटू मल्टीप्लाई करेंगे, दूसरा नंबर हमें पता नहीं है, क्वेश्चन मार्क, दोनों का प्रोडक्ट क्या आ रहा है 512। सो ये दिया 4 इंटू क्वेश्चन मार्क है, हमें नंबर फाइंड करना है, इसका आंसर है 512। तो हमें ये पता है तो इनका प्रोडक्ट क्या है और एक नंबर पता है, तो जब प्रोडक्ट जो आ रहा है उसको हम डिवाइड कर देंगे इस नंबर से, तो हमारा ये वाला नंबर आ जाएगा। सो हमें क्या करना है, 512 डिवाइड बाय 4। ठीक है, नेक्स्ट है the Rajat packs 8 balls in a one in one box, how many boxes will be needed to pack 168 balls. तो इसमें क्या है, रजत जो है 8 बॉल्स को पैक करता है कि एक बॉक्स के अंदर, यानी वन बॉक्स के अंदर कितनी 8 बॉल्स हैं। So how many boxes will be needed, कितने बॉक्स हमें चाहिए होंगे 168 बॉल्स को पैक करने के लिए। सो हम 168 को डिवाइड कर देंगे 8 से, क्योंकि वन बॉक्स में एट, एट बॉल्स हैं। सो 168 डिवाइड बाय 8, तो हमारे पास नंबर ऑफ बॉक्सेज आ जाएंगे कितने हमें चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट है Ayesha sticks 5 pictures on a one on a page, if she has five sixty pictures how many pages will she need. अब इसमें कह रहा आयशा ने 5 पिक्चर्स चिपका दिए हैं एक पेज के ऊपर और उसके पास कितनी 560 पिक्चर्स हैं, तो how many pages. तो सेम इसको भी हम डिवाइड करेंगे 5 से, हमारे पास पेजेस आ जाएंगे। सारे सिंपल क्वेश्चंस हैं, आपको फटाफट बता दें, आपको खुद ये करने हैं। नेक्स्ट है a shopkeeper sells 6 eggs to each customer, how many customer visited his shop if he sold 762 eggs in a day.
एक शॉपकीपर ने सिक्स एग्स एक कस्टमर को बेचे हैं, एक कस्टमर को कितने एग्स, सिक्स एग्स बेचा है। So how many customer visited his shop if he sold इतने एग्स। अगर वो टोटल इतने एग्स सोल्ड कर रहा है तो कितने कस्टमर आए होंगे, तो इसको हम डिवाइड कर देंगे सिक्स से, क्योंकि एक कस्टमर को कितने सिक्स एग्स बेचे हैं उसने। तो seven sixty two divide by six, तो हमारे पास आ जाएगा the customer visited his shop in a day. Next है there are three seventy eight plants in a in six rows in a garden, how many plants are there in each row. सभी वैसी क्वेश्चन है। थ्री सेवेंटी एट प्लांट्स है इन सिक्स रोज, छः रोज के अंदर इतने प्लांट्स हैं, एक रो में कितने होंगे, तो इसको डिवाइड करेंगे सिक्स से तो हमारे पास एक रो में आ जाएंगे कितने प्लांट्स हैं। ठीक है, the price of six books is rupees seven twenty six, find the price of one book. ये तो आपने लास्ट एक्सरसाइज में भी पीछे किया हुआ है, ऐसे ही क्वेश्चन था उसका भी। सिक्स बुक्स का प्राइस है इतना, एक बुक का कितना होगा, तो seven twenty six divide by six हमारे एक बुक का प्राइस आ जाएगा। आपको बता दें जब भी ज़्यादा की वैल्यू दी है और हमें वन बुक की प्राइस निकालनी है तो हम डिवाइड करते हैं। मल्टीप्लाई में क्या करते थे, हमें एक की दी होती थी, हमें ज़्यादा की वैल्यू निकालनी होती थी तो हम मल्टीप्लाई करते हैं। नेक्स्ट है a milk man sells five ninety five litres of milk in a week, find the sale of milk in one day. So एक मिल्क मैन है, कितने लीटर्स सेल करता है मिल्क, वो फाइव नाइन्टी फाइव लीटर्स वीक में। Find the sale of milk in one day. अब हमें वीक की दे रखी है, इसमें जो वीक का दे रखा है कि इतने लीटर सेल कितने वीक में करता है, वीक में कितने डेज होते हैं, सेवन डेज। ठीक है, तो हमें एक दिन का निकालना है, तो हम इसको किससे डिवाइड करेंगे, फाइव नाइन्टी फाइव को सेवन से डिवाइड करेंगे, क्योंकि एक वीक में सेवन डेज होते हैं, तो हमें वन डे की वैल्यू आ जाएगी। जब हम डिवाइड करेंगे five ninety five divide by seven, so हमें कितना sale of milk in one day पता लग जाएगा। फिर नेक्स्ट है five children picked three ninety five flowers in a garden, if each child picked the same number of flowers, find the number of flower picked by them. So इसमें पांच बच्चे हैं, उन्होंने कितने थ्री नाइन्टी फाइव फ्लावर्स उठाए एक गार्डन से, और हर बच्चे ने कितने, each child picked the same number of flowers, हर बच्चे ने सेम नंबर ऑफ फ्लावर्स यानी एक सबने एक, एक ही फ्लावर्स के नंबर उठाए हैं, यानी जितने एक बच्चे ने फ्लावर्स उठाए हैं बाकी भी सबने सेम नंबर ऑफ फ्लावर्स उठाए हैं। Find the number of flowers picked by them, तो हमें बताना है कितने फ्लावर्स उन्होंने उठाए हैं। सो five ninety five, three ninety five flowers थे टोटल उन्होंने जो उठाए हैं। कितने बच्चे थे, पाँच, तो पाँच को हम डिवाइड कर देंगे इसको three ninety five divide by five, so हमें एक बच्चे के पास जितने फ्लावर्स थे वो आ जाएंगे।
ठीक है, नेक्स्ट है ऐसी Anshu has 990 beads for making 10 necklace, find the number of bead for one necklace. कितना है, जैसे अंशु के पास 990 बीड्स थे, मोती होते हैं बीड्स, मोती नेकलेस बनाने के लिए कितने बनाने हैं, 10 नेकलेस बनाने के लिए। सो, एक नेकलेस के अंदर कितने बीड्स लगेंगे, तो हम 990 को डिवाइड कर देंगे 10 से, तो हमारे पास एक नेकलेस बनाने के लिए जितने बीड्स लगेंगे वो हमें आ जाएंगे। ठीक है, ऐसे ही सिंपल क्वेश्चन है ये भी सारे। एक्सरसाइज 6.8 ये आपने करनी है अपनी नोटबुक में। नाउ ये चैप्टर आपकी लास्ट एक्सरसाइज थी, ये फिनिश हो गया है। अब हम आगे इसकी Revision Exercise देखेंगे। फर्स्ट तो ये भी फटाफट देख लेते हैं, ये भी आपने करनी है नोटबुक में अपने। सो फर्स्ट है tick the correct option. Division by dash is meaningless. Division by dash is meaningless यानी 1, 10 या 0। 1 से भी डिवीजन करते हैं, 10 से भी, लेकिन 0 से डिवीजन क्या करते हैं, इज मीनिंगलेस। 0 से हम डिवीजन नहीं कर सकते, तो इस पर 0 पे टिक करेंगे। नेक्स्ट है 165 minus 165 is equal to, simple है, आपको पता है क्या है, 0। Dash means equal sharing and equal grouping, addition, subtraction, division. इसमें से एडिशन भी नहीं है, सब्ट्रैक्शन भी नहीं आएगा। Division means equal sharing and equal grouping. जब भी हम डिवाइड करते हैं तो उसमें क्या आता है, equal sharing and equal grouping. How many time should 5 be subtracted from 40 to get 0? So भी हमने पीछे एक्सरसाइज में पढ़ी हुई है। 5 हम 40 में से 5 माइनस करते रहेंगे। 5 की टेबल में 40 कब आता है, 5 एट ज़ा 40, तो 8 टाइम्स माइनस करेंगे तो हम 0 आ जाएगा। तो यहाँ फर्स्ट ऑप्शन है 8, इस पर टिक करेंगे। नेक्स्ट है out of the following division which one has a different quotient. So इनमें से क्वोशेंट बताना है कि किसका डिफरेंट है। अब 5 डिवाइड बाय 5, 5 की टेबल में क्या पता, 5 थ्री ज़ा 15, इसका क्वोशेंट क्या हो गया 3, इसका क्या हो जाएगा 9 की टेबल में कब आता है 36, 9 फोर ज़ा 36, तो इसका हो गया 4। तो इसमें क्या है 8 से डिवाइड करेंगे, 8 की टेबल में कब आएगा 8 थ्री ज़ा 24। सो इसका 3 है क्वोशेंट, इसका भी 3 है, डिफरेंट क्या है इसका 4 है, तो इस पर हम टिक करेंगे। Dividend equal to divisor into quotient plus क्या होता है रिमाइंडर। तो यहाँ फर्स्ट ऑप्शन है रिमाइंडर पे टिक करेंगे। अब यहाँ फिल इन द बॉक्सेस है, 0 divide by 625, 3 into 15 is equal to 45, equal to 45 divide by 15 is equal to सो इसमें चेक करेंगे कौन सा नंबर मिसिंग है। फोर्टी फाइव है, फिफ्टीन है, थ्री। यहाँ पे क्या आएगा? थ्री। और फिफ्टीन को जब forty five divide by three भी करेंगे तो क्या आएगा? Forty five divide by fifteen is three. बाकी सिंपल है क्वेश्चन, या फिल इन द ब्लैंक्स आपने खुद करने हैं। Twenty eight divide by dash is equal to twenty eight. किससे डिवाइड करेंगे? वन से, तो ट्वेंटी एट आएगा। ये भी सब आप खुद करेंगे क्वेश्चन आपके fill in the blanks easy हैं और आपने ऑलरेडी पढ़ चुके हैं सारा। तो solve the following, solve using short division. Short division से इसको सॉल्व करना है, तो खाली हमें चेक करना है फाइव यह है twenty five divide by five, so five की टेबल में आ जाता है फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव। ऐसे ही सिक्स की टेबल में चेक करेंगे, थ्री की टेबल में चेक करेंगे तो ये आप डायरेक्ट आंसर इसका लिखेंगे। नेक्स्ट है find the quotient and remainder using long division. तो लॉन्ग डिवीजन यूज़ करके आपको क्वोशेंट एंड रिमाइंडर लिखने हैं, ये भी आप करेंगे। नेक्स्ट है check whether the given quotient and remainder are correct और not, put a tick और a cross along with the division sentence. So इसमें आपको ये दे रखे हैं सिक्स, इसमें हमें चेक करना है कि क्वोशेंट और रिमाइंडर ठीक है या नहीं, तो आगे टिक करना है अगर वो ठीक है तो। तो सिक्सटी डिवाइड बाय सेवन, अब सिक्सटी डिवाइड बाय सेवन करेंगे, क्वेश्चन क्या है एट एंड रिमाइंडर आ रहा है फोर। सो हम इसमें आप अपनी नोटबुक में चेक करेंगे सारे सॉल्व करके, और आप रिमाइंडर और क्वेश्चन अगर ठीक है तो यहाँ पे टिक करेंगे, अदरवाइज क्रॉस कर देंगे। लास्ट है 272 glasses are to be placed equally in 8 trays, find the number of glasses in each tray. So ये सेवन टू सेवेंटी टू ग्लासेस हैं जो कि हमें इक्वली रखने हैं कितने एट ट्रेज के अंदर। सो, इसमें पूछा है find the number of glasses in each tray, हर एक ट्रे में कितने ग्लासेस होंगे। सबसे पहले यहाँ पे आप क्या करेंगे, इसको डिवाइड करना है तो हमें पता है, बट यहाँ पे आप लिखेंगे ग्लासेस इन एट ट्रेज इस कितने हैं टू सेवेंटी टू। एट ट्रेज में टोटल कितने ग्लासेस हैं टू सेवेंटी टू। सो यहाँ हो जाएगा glasses in each tray, each tray में कितने होंगे two seventy two divide by eight. So हमारा डिवाइड आप करके देखेंगे और जो क्वेश्चन हमारा आंसर आएगा वो हम लिखेंगे इसमें। हमारे टोटल नंबर ऑफ ग्लासेस आ जाएंगे इन ईच ट्रे। ठीक है, ये सिंपल है आपकी दोनों एक्सरसाइजेस।
Exercise 6.8 एंड ये रिवीजन एक्सरसाइज। सो आपका डिवीजन का भी चैप्टर ये फिनिश हो गया। तो अच्छे से आपको ये सम्स करने हैं सॉल्व, और ये Revision Exercise भी करनी है। Okay, thank you.